सो, इस केस इस मॉड्यूल के अंदर अब हम डिस्कस करते हैं कि trade as a engine of growth क्यों नहीं बन पा रहा फॉर द डेवलपिंग कंट्रीज़ जो अभी प्रेजेंट एरा के अंदर आपको नज़र आती हैं। एक्चुअली आपके पास जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वो ट्रेड के फुल पोटेंशियल के साथ बेनिफिट नहीं ले पा रहे। उसकी कुछ रीजंस हैं। वो ब्रॉडली अगर आप स्पीकिंग तो we can divide these reason into two parts. One is demand side effects या demand side reasons, other one is supply side reason. Demand side reasons में अगर आप देखें तो आपके पास जो फूड और रॉ मटेरियल जो डेवलपिंग वर्ल्ड है जो सप्लाई कर रहा है वो आ, उसकी डिमांड जो है वो इतनी ज़्यादा तेज़ी से नहीं बढ़ रही क्योंकि पॉपुलेशन ग्रोथ उस तरीके से डेवलप वर्ल्ड के अंदर नहीं बढ़ रही। अगर आप आज फिगर उठा के देखें तो डेवलप्ड कंट्रीज़ के अंदर जो पॉपुलेशन ग्रोथ रेट है वो ज़्यादा है, कम है डेवलप्ड कंट्रीज़ के अंदर, और जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वहाँ पे ग्रोथ रेट कम ज़्यादा है। सॉरी फॉर that, आपके पास जो डेवलप्ड वर्ल्ड है वहाँ पे पॉपुलेशन ग्रोथ रेट कम है और जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वहाँ पे पॉपुलेशन ग्रोथ रेट ज़्यादा है। तो जो डेवलपिंग कंट्रीज़ की एक्सपोर्ट्स हैं वहाँ पे जो डेवलप कंट्रीज़ के अंदर जा रही हैं उनकी डिमांड इस तरीके से नहीं बढ़ रही। Then एक और फैक्टर इंपॉर्टेंट यहाँ पे है, वो इनकम इलास्टिसिटीज़ का आ, मसला है। यहाँ पे आपके पास आ, क्योंकि प्राइमरीली जो डेवलपिंग कंट्रीज चीज़ें एक्सपोर्ट कर रही हैं वो फूड और रॉ मटेरियल है प्राइमरीली, तो इनकी इनकम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड इतनी ज़्यादा नहीं है। अब इनकम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड का मतलब ये है कि आपकी डिमांड में जो चेंज आती है इनकम की वजह से, तो अगर तो ज़्यादा आ रही है तो अच्छी चीज़ है, डेवलपिंग कंट्रीज़ को फ़ायदा होता क्योंकि इनकम बढ़ती डेवलप कंट्रीज़ के अंदर लोगों की, तो वो ज़्यादा डिमांड करते उस चीज़ को, लेकिन ऐसा नहीं है। अब जैसे फॉर एग्जांपल डेवलप वर्ल्ड के अंदर एक स्टडी के अकॉर्डिंग आपके पास जो इनकम की इलास्टिसिटी है for tea that is just 0.1। इसी तरीके से अगर आप जो है वो कॉफ़ी की देख लें तो वो 0.7 है। तो अगर ये वन से ज़्यादा होती तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होता, ताकि यहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें डेवलप वर्ल्ड के अंदर तो जा, जाती। तो ये एक प्राइमरी रीज़न भी है जो आपके पास जो फूड आइटम्स हैं उनकी डिमांड बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ रही क्योंकि इनकम इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड जो है वो काफ़ी कम है। दूसरी चीज़ जो with the technology, with the research जो आपको नज़र आ रही है वो सिंथेटिक सब्सटीट्यूट्स हैं। लाइक आपके पास नॉर्मली अगर आप देखें तो बहुत सी सिंथेटिक चीज़ों ने रिप्लेस किया है। लाइक सिंथेटिक रबर ने नेचुरल रबर को रिप्लेस कर लिया, इसी तरीके से नायलॉन ने कॉटन को रिप्लेस कर लिया। तो आपके पास जो डेवलपिंग वर्ल्ड की एक्सपोर्ट्स थी वो तो ऑलरेडी जो है वो क्या हो रही हैं, वो रिप्लेस हो रही हैं, वो उन्हीं की अपनी कमोडिटीज़ के साथ जो है वो सब्सटीट्यूट हो रही हैं। तो यहाँ पे आप आप एनालिसिस कर सकते हैं कि जो डेवलप वर्ल्ड के प्रोड्यूसर हैं वो इम्पोर्ट सब्सटीट्यूशन की तरफ लगे हुए हैं, और इस वजह से जो हम लोग डेवलपिंग कंट्रीज़ के लोग हैं या डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वो इतने ज़्यादा फ़ायदा नहीं उठा पा रहे। इसी तरीके से टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की वजह से हमारा बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है, क्योंकि हमारे पास जो प्रोडक्शन है डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर फूड आइटम्स की, एग्रीकल्चर गुड्स की, वो उस तरह से नहीं है। अब आप ये देख लें जो डेवलप वर्ल्ड के अंदर जो एग्रीकल्चर के अंदर सीड्स यूज़ हो रहे हैं वो यहाँ के सीड्स की निस्बत बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिविटी देते हैं, उनकी प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होती है। तो उस हाई प्रोडक्टिविटी की वजह से वो ज़्यादा प्रोडक्शन ले लेते हैं, कम मेहनत, कम टाइम और ज़्यादा प्रोडक्शन ले लेते हैं। हमारे यहाँ पे क्योंकि टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट नहीं है एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर ख़ास तौर पे, जिसकी वजह से हम अपना बहुत ज़्यादा लेबर हमें इंगेज करनी पड़ती है एग्रीकल्चर आउटपुट लेने के लिए। इसकी निस्बत जो डेवलप कंट्रीज़ हैं वो अपनी लेबर का थोड़ा सा पार्ट एग्रीकल्चर में डालते हैं और हमसे ज़्यादा प्रोडक्शन ले लेते हैं। तो ये एक इशू है कि डेवलपिंग कंट्रीज़ के पास टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट उस तरह से नहीं हो रही। देन सर्विसेज जो है सेक्टर जो है उसने बड़ी तेज़ी से जो है वो ग्रो किया है इन लास्ट फोर और फाइव डेकेड्स। इसकी वजह से क्या हुआ है कि क्योंकि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वहाँ पे जो लेबर है वो अनस्किल्ड है, तो वहाँ पे भी आपके पास जो प्रोडक्शन है with the with the labour आप कह लें, उस चीज़ को रिप्लेस किया है या जो सर्विसेज सेक्टर है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से ग्रो किया है, जिसकी वजह से भी लॉस हुआ है। देन एक इंपॉर्टेंट चीज़, सबसे इम्पॉर्टेंट एलिमेंट जो है टू सम एक्सटेंट आपको नज़र आएगा वो ये कि आपके पास जो डिमांड है डेवलप कंट्रीज़ की तरफ से वो ज़्यादा नहीं है due to the trade restrictions. अब क्या होता है, डेवलप कंट्रीज़ डेवलपिंग कंट्रीज़ के ऊपर किसी ना किसी फॉर्म के अंदर इकोनॉमिक सैंक्शंस या ट्रेड सैंक्शंस या ट्रेड सैंक्शंस भी लगवाती है टू सम एक्सटेंट, लेकिन यहाँ पे हम थोड़ा सा कम लेवल की बात करते हैं, सिर्फ टैरिफ लेवल की बात करते हैं। तो हाई टैरिफ रख दिए जाते हैं कि वो अपनी डोमेस्टिक इंडस्ट्री को प्रोटेक्ट कर सकें, क्योंकि ये हम पहले पढ़ चुके हैं कि जो डेवलप कंट्रीज़ के अंदर एग्रीकल्चर से रिलेटेड लोग होते हैं उनको सब्सिडाइज़ कर दिया जाता है। तो ये एक एजेंडा रहा है, एक इदारा जिसको हम वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं, वहाँ पे डेवलपिंग कंट्रीज़ ने बहुत ज़्यादा इस चीज़ को हाईलाइट किया कि जो डेवलप कंट्रीज़ हैं वो सब्सिडीज़ ज़्यादा देते हैं अपने डोमेस्टिक प्रोड्यूसर्स को, जिसकी वजह से हमारी चीज़ कंपेटिटिव नहीं रहती। तो ये फैक्टर थे डिमांड साइड कि हमारी चीज़ों की डिमांड या जो अभी डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उन उनकी डिमांड जो है कमोडिटीज़ की क्यों नहीं हो रही डेवलप वर्ल्ड के अंदर। उसकी कुछ रीजंस हम लोगों ने पढ़ी। कुछ सप्लाई साइड के भी फैक्टर हैं, कुछ हमारे भी सप्लाई जो चीज़ों को भेजने के मसले हैं वो भी इशू हैं, जिनमें सबसे पहली चीज़ तो ये है कि हमारे पास रिसोर्सेज एज सच डेवलपिंग वर्ल्ड्स में आ, कुछ ही कंट्रीज़ ऐसी हैं जिनके पास नेचुरल रिसोर्सेज अच्छे तगड़े मौजूद हैं, अदर देन नहीं है सच जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं। जैसे हमारे पास आ, मैंने जैसे पहले भी जिक्र किया कि आपके पास जो मिडल ईस्ट है वहाँ पे आपको नेचुरल रिसोर्सेज थोड़े से नज़र आएंगे। यहाँ पे पाकिस्तान में भी हैं, लेकिन एक्सट्रैक्शंस का इशू है, आप नहीं निकालते उस तरीके से। देन कुछ हैं रिसोर्सेज, उनका ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन नहीं हो रही या उनको एक्सट्रैक्ट नहीं किया जा रहा, तो वहाँ पे टू सम एक्सटेंट टेक्नोलॉजी का फैक्टर भी है सप्लाई साइड पे, आप यहाँ पे लिख सकते हैं। देन जो एक चीज़ पहले भी डिस्कस हुई है, ओवर पॉपुलेशन। अब हमारी अगर प्रोडक्शन ज़्यादा होती है तो उस प्रोडक्शन को हम एक्सपोर्ट नहीं कर पा रहे, हमारी पॉपुलेशन ग्रोथ ज़्यादा है। जैसे पाकिस्तान की अगर बात करें तो यहाँ पे 1.96 या 1.9 के अराउंड पॉपुलेशन ग्रोथ है हर साल, यानी कि 2% जो लोग हैं वो बढ़ रहे हैं। तो 100 हैं तो नेक्स्ट ईयर 102 एंड देन आपके पास चलता जा रहा है सिलसिला। तो इस केस के अंदर जो हमारी एक्सपोर्ट्स हैं वो उस तरीके से नहीं बढ़ पा रही। देन फिर आपके पास जो है कैपिटल इस तरीके से नहीं आ पा रहा। अगर आप देखें तो डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर बहुत ज़्यादा कैपिटल नहीं आ रहा डेवलप वर्ल्ड की की तरफ से। जैसे हम लोगों ने नाइनटीन सेंचुरीज़ के अंदर देखा, ब्रिटेन से कैपिटल गया वो न्यू सेटलमेंट्स की तरफ। इसी तरीके से एक और मसला जो हम डेवलपिंग कंट्रीज़ के लोग फेस कर रहे हैं या कंट्रीज़ फेस कर रही हैं developing countries, that is outflow of skilled labour.
यहाँ की स्किल्ड लेबर अपनी कंट्री में सर्व करने की बजाय डेवलप वर्ल्ड में हायर हायर वेजेस की वजह से वहाँ पे सर्व करती हैं। तो टेक्नोलॉजिकल इनोवेशंस नहीं हैं, देन टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन नहीं हो रही, तो हमें फिर वंस अगेन डिपेंडेंट होना पड़ रहा है। हमारी कमोडिटीज़ जो हैं वो मॉडर्न नहीं है, वो कम प्राइस पे नहीं जा रही क्योंकि टेक्नोलॉजी हम अपग्रेडेड यूज़ नहीं कर रहे। देन एक और चीज़ बड़ी हम मिस की है, ख़ास तौर पे अगर मैं पाकिस्तान की बात करूं तो हम लोग सपोज़ हम लोगों ने एग्रीकल्चर से इंडस्ट्रियल बेस अपना स्ट्रॉन्ग नहीं किया और हम सर्विसेज सेक्टर की तरफ चले गए। आज अगर आप देखें पाकिस्तान में जो सर्विसेज सेक्टर का शेयर है जीडीपी के अंदर वो 50% से भी ज़्यादा है, इवन 60 के करीब है, जबकि एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री का शेयर बहुत कम है। तो उसकी रीज़न ये है कि हम लोग प्राइमरीली अपने एग्रीकल्चर सेक्टर को इस तरह नहीं देख सके। इवन हमारी तरह और भी बहुत से डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं कि जिनका माइट भी स्पेशलाइजेशन बनती है एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर, लेकिन वो उस तरीके से वहाँ पे uh, ध्यान नहीं दे सके, जिसकी वजह से वो ज़्यादा एक्सपोर्ट भी नहीं कर पा रहे। तो these were the issues, demand side issues and supply side issues. Demand में uh, दूसरी दुनिया हमसे डेवलप वर्ल्ड की तरफ से हमारी डिमांड क्यों नहीं हो रही चीज़ों की, एंड देन सप्लाई साइड पे हमने ये देखा कि हम क्यों नहीं बेहतर प्राइसेस के ऊपर या हम ट्रेड का क्यों नहीं फ़ायदा उठा रहे। तो देयर इज़ अ डिफरेंस. जो पहले हम लोगों ने पढ़ा पहला phase trade as a engine of growth, वहाँ पे ट्रेड ने ग्रोथ को सपोर्ट किया है, यहाँ पे ट्रेड ग्रोथ को सपोर्ट नहीं कर रही ड्यू टू दीज रीजंस. अब जिन डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर ये चीज़ें नहीं हैं, सप्लाई साइड ख़ास तौर पे फैक्टर्स नहीं हैं, वहाँ पे डिमांड फैक्टर्स भी कम हुए होंगे या उस तरह से बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं कर रहे। तो ये केस था जिसमें आप ये देख सकते हैं कि किस तरीके से trade as a engine of growth serve करता है फॉर द डेवलपिंग कंट्रीज।